आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, PHYSICS और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
प्रश्न दिया है, चित्र में दर्शानुसार परिवर्तनशील प्रतिरोध Y के मान को परिवर्तित करके अज्ञात प्रतिरोध X का मान ज्ञात करने के लिए व्हीटस्टोन सेतु का जो प्रयोग किया जाता है उसमें X के सर्वाधिक उपयुक्त मान के लिए प्रतिरोध P और Q का जो मान है, मानों का कोई सार्थक महत्व नहीं है, या फिर B के मान जो है यानी कि P और Q के जो मान है लगभग दो X के मान के बराबर होने चाहिए, या फिर जो P और Q के मान है लगभग बराबर एवं छोटे होने चाहिए, और D दिया है बहुत बड़े एवं असमान होने चाहिए। ठीक है, तो आइए हम लोग इस प्रश्न को यहाँ पे हल करते हैं और देखते हैं कि इनमें से कौन सा विकल्प जो है सही होगा। तो हमारे पास यहाँ पे अगर देखें तो P, Q, X और Y के रूप में एक व्हीटस्टोन सेतु है, मध्य में गैल्वेनोमीटर लगा और यहाँ पे ई विद्युत वाहक सेल लगा हुआ है। तो हम लोग जानते हैं कि जब भी व्हीटस्टोन सेतु से हम लोग अज्ञात प्रतिरोध निकालते हैं तो हम लोग अगर संतुलन की स्थिति लेते हैं तो संतुलन की स्थिति में हमारे पास प्रतिरोध का अनुपात यानी कि P बटे Q बराबर हो जाता है हमारे पास में यहाँ पे X और परिवर्ती प्रतिरोध Y के रूप में। इस तरह से हमें जो है मान प्राप्त होता है। तो हम लोग यहाँ पे अगर X जो है अज्ञात प्रतिरोध है जिसका मान हमें निकालना है, तो Y अगर परिवर्ती प्रतिरोध है तो P और Q के मान हम लोग लगभग बराबर लेते हैं। ठीक है, यानी कि P और जो Q के मान है वो कितने होने चाहिए हमारे पास, लगभग जो है यह बराबर मिलने चाहिए, जिससे हम लोग क्या कर सकते हैं, त्रुटि एरर का जो मान आता है उसे हम लोग कम से कम यहाँ पे रख सके। तो इसके लिए अगर हम लोग अपने विकल्प में देखें तो हमारा जो सी विकल्प दिया गया है जिसमें P एवं Q के जो मान है लगभग बराबर एवं छोटे होने चाहिए, जिसके वजह से हम लोग क्या कर सकते हैं, जो एरर आएगा ठीक है उसको कम से कम रख सकते हैं त्रुटि के मान को। तो हमारा सी विकल्प बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा हमारे इस प्रश्न के लिए। धन्यवाद।
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।